पाठ दो। एक हाथी था। वह बहुत दुष्ट था। वह जंगल में सभी जानवरों को सताता था। सभी जानवर उससे बहुत परेशान थे। एक दिन सभी जानवरों ने मिलकर सभा बुलाई। भालू बोला, हाथी सभी को बहुत परेशान करता है, उसे सबक सिखाना होगा। खरगोश बोला, हाथी बहुत बड़ा और शक्तिशाली है, हम उसे कैसे सबक सिखा सकते हैं? दूसरे जानवरों ने भी खरगोश की हाँ में हाँ मिलाई। तभी शांत बैठी एक मक्खी बोली, आप सब परेशान न हो, मैं दुष्ट हाथी को सबक सिखाऊँगी। मक्खी की बात सुनकर सभी जानवर हंसने लगे और बोले, भला छोटी सी मक्खी हाथी को क्या सबक सिखाएगी? मक्खी जोश के साथ बोली, यदि मैंने हाथी को सबक नहीं सिखाया तो मैं ये जंगल छोड़कर चली जाऊँगी। अगले दिन हाथी जब नदी के किनारे आराम कर रहा था, तब मक्खी उसके कान के पास आई और भिन भिन करने लगी। मक्खी को भगाने के लिए हाथी ने अपने कानों को ज़ोर ज़ोर से हिलाया। कान हिलाने पर मक्खी दूर उड़ गई, पर कुछ समय बाद फिर भिन भिन करने लगी। अवसर पाकर मक्खी हाथी के कान में घुस गई और भिन भिन करने लगी। मक्खी की भिन भिन सुनकर हाथी परेशान हो गया। वो अपने कानों को ज़ोर ज़ोर से हिलाने लगा, लेकिन मक्खी उसके कान से बाहर नहीं निकली। मक्खी बोली, क्यों हाथी दादा, मज़ा आया? हाथी गिड़गिड़ाते हुए बोला, मक्खी रानी, मुझे माफ़ कर दो, अब मैं किसी को नहीं सताऊँगा। मक्खी को दया आ गई। वह हाथी के कान से बाहर निकल आई और बोली, हाथी दादा, कभी भी किसी को परेशान नहीं करना चाहिए। हाथी ने पुनः मक्खी से किसी को न सताने का वायदा किया और वहाँ से चला गया। अगले दिन मक्खी ने यह समाचार सभी जानवरों को सुनाया। जंगल के सभी जानवर बहुत प्रसन्न हुए और मक्खी की प्रशंसा करने लगे।